जो है ईगो मतलब क्या? अहंकार। वास्तविक अहंकार और मिथ्या अहंकार, दो तरह के अहंकार। पहली बार आपने सुना कि रियल ईगो, अभी तक तो आप तो सुनते हैं अहंकार अहंकार, सब लोग ऐसे बोलते हैं अहंकार नहीं करना चाहिए, अहंकार गलत है, अहंकार गलत है। लेकिन असली में अहंकार, अहंकार का मतलब क्या हुआ कि मैं वास्तविक में कौन हूँ ये जानना। तो मायावादी लोग ऐसा बोलते हैं कि अहंकार नहीं होना चाहिए, अहंकार को हटा दो, लेकिन ये संभव नहीं है, क्योंकि वास्तविक अहंकार क्या है? वास्तविक अहंकार यह है कि जीवात्मा भगवान का नित्य सेवक है। अहंकार मतलब उसका आइडेंटिफिकेशन। जैसे कि आप, जैसे कि फॉर एग्जांपल एक कुत्ता है, वर्स्ट एग्जांपल लेते हैं, कुत्ता का शरीर में जीवात्मा है, तो उसका क्या अहंकार है, उसका आइडेंटिफिकेशन क्या है? कुत्ते के गुण, ठीक है। वो कुत्ते के शरीर में रहेगा तो कुत्ते के जैसा बर्ताव करेगा, नहीं तो वो कुत्ता नहीं बोलेंगे उसको, ठीक है ना। कुत्ता है इसका मतलब क्या है कि वो भौंकेगा, कोई भी अजनबी देखेगा उसको भौंकेगा, कोई भी चीज़ को चाटेगा, सूंघेगा और सुसु करेगा, बराबर है ना, वो ऐसे करता है। ये उसका आइडेंटिफिकेशन है, ये उसका गुण है, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, सुअर। सुअर सुअर क्या करेगा? सुअर अगर जीवात्मा सुअर के शरीर में है तो वो सुअर जैसा व्यवहार करेगा। तो सुअर क्या करेगा? मल खाएगा, बाद में आ, हाँ
गंदगी में रहेगा, गंदगी में रहता।
गंदगी में रहेगा, सोए रहेगा, नाली में पड़ा रहेगा, हाँ। तो ये उसका स्वभाव है। तो मतलब वो एक अहंकार है उसका, अहंकार मतलब वो उसका जो आइडेंटिफिकेशन है वो, कि मुझे जैसे मैं कुत्ता हूँ, भौ भौ, है ना, मैं सुअर हूँ, तो मेरा ये नेचर हो गया। उसी तरह से कोई भी आप शरीर ले लो, शेर का शरीर ले लो, मतलब शेर के रूप में जीवात्मा, तो क्या करेगा? शेर के जैसा रहेगा, यानी कि वो शिकार करेगा, खून उसका शिकार होता है, और जंगल में सब उससे डरते हैं, वो राजा है शेर, वो उसका अहंकार है कि मैं राजा हूँ, लेकिन वो उसका स्वभाव ही है, मतलब अहंकार मतलब वो स्वभाव। तो ये सब जो स्वभाव है जिसका हमने बात की है वो शरीर का स्वभाव है। अब दूसरा, और ये दोनों मैंने जीवात्माओं का स्वभाव दिखा दिखाया बताया। किसका बताया? शेर के शरीर में जीवात्मा कैसा व्यवहार करेगा, कुत्ता के शरीर में जीवात्मा कैसे व्यवहार करेगा, सुअर के शरीर में जीवात्मा कैसे व्यवहार करेगा, वो उसका अहंकार है, यानी कि एक आइडेंटिफिकेशन है। जैसे इंडियन है, अगर आप बोलेंगे इंडियन है तो इंडियन मतलब इंडियन के जैसा रहे। मैंने अगर मैं इंडियन हूँ तो मेरा राष्ट्रगीत है जो भी है, जनगण मन राष्ट्रगीत हो गया। फिर मेरा पासपोर्ट पर आ, मेरा पासपोर्ट है अलग तरह का जो इंडियन का होना चाहिए। उसी तरह से आ, मैं इंडियन हूँ तो मुझे आ, मुझे मेरे देश के बारे में आ, आ, देशभक्ति होगा, है कि नहीं, तो वो एक इंडियन का पहचान है। उसी तरह से अमेरिकन होगा तो अमेरिकन का रा, राष्ट्रगीत होगा, अमेरिकन का भाषा होगा, अमेरिकन का खान पान होगा, तो वो उसका उस जीवात्मा का उससे उसका लगाव, उस शरीर का लगाव, उसको बोलते हैं अहंकार। ठीक है। अब ये बात हो गया कि अलग अलग शरीर में अलग अलग परिस्थितियों में उसका अलग अलग अहंकार होता है। लेकिन ये ये जो है ये उस शरीर से अपने आप को पहचान करते हैं, तो वो इसके लिए उस अहंकार को हम लोग क्या बोलते हैं वास्तव में, मतलब उसका टेक्निकल मीनिंग होगा मिथ्या अहंकार। मिथ्या इसलिए क्योंकि वो शरीर अभी टेम्पररी है, इसीलिए उसको मिथ्या अहंकार बोलते हैं। कल को मेरा शरीर मतलब आत्मा के लेवल पर शरीर तो बदलता रहेगा, तो अगले जन्म में दूसरा शरीर होगा, कुत्ता का होगा, बिल्ली का होगा, या इंडियन होगा, या अमेरिकन होगा, या चाइनीज़ होगा। तो वो जो शरीर के रूप में जो उसका आइडेंटिफिकेशन है, जो पहचान है, उसको अहंकार, वो बदलते जाएगा। आज मैं भारत माता की जय बोलूँगा, कल पाकिस्तान में जाऊँगा तो बोलूँगा पाकिस्तान जिंदाबाद, है कि नहीं। तो ऐसे जो है वो बदलते रहते, वो शरीर का भाव के हिसाब से वो अहंकार जो हुआ उसको मिथ्या अहंकार बोलते हैं, क्योंकि शरीर बदलता रहता है, परमानेंट नहीं है वो। जो परमानेंट नहीं है उसको बोलते हैं मिथ्या या टेम्प्रोरी। और एक रियल ईगो होता है, वास्तविक अहंकार। वास्तविक अहंकार ये है कि अब मैं शरीर में तो कैद हूँ, लेकिन मेरा वास्तविक, हम क्या जानते हैं, हम जीवात्मा हैं, भगवान के अंश है। तो मेरा वास्तविक वास्तविक अहंकार क्या है, मैं भगवान का दास हूँ। तो दास के रूप में काम करना वो वास्तविक अहंकार है। अभी हम वो नहीं जानते, किसी ने बताया नहीं है, लेकिन आप भगवद गीता पढ़ेंगे तो स्पष्ट होता है। भगवद गीता में स्पष्ट है, देही नो अस्मिन्, आप श्लोक है बहुत सारा, आप लिख सकते हैं। दो नंबर का अध्याय दो का तेरह नंबर का श्लोक है, उसमें आपको समझ में आएगा कि जीवात्मा एक शरीर छोड़ के दूसरे शरीर में बदलते रहता है, देहांतर करता रहता है। फिर तेरहवें अध्याय में बाईसवां नंबर का श्लोक श्लोक है, पुरुष पुरुष प्रकृति स्थो ही, पुरुष प्रकृति स्थो ही भुंगते प्रकृति जान गुना। यानी यहाँ पर जो पुरुष बताया है वो परम पुरुष नहीं है, यहाँ पर जो पुरुष बताया है वो जीवात्मा के बारे में बताया है। जीवात्मा अपने परिस्थिति के अनुसार अलग अलग शरीर बदलता है, जैसे मैंने आपको समझाया अभी, अलग अलग प्राणी, अलग अलग जीवात्मा, अलग अलग मनुष्य, अलग अलग देश में अलग अलग शरीर प्राप्त करते हैं और उस हिसाब से उसका अहंकार होता है, है ना। तो जो असली अहंकार है वो है कि मैं चाहे वो अमेरिकन हो, चाहे वो इंडियन हो, चाहे कोई भी शरीर हो, मेरा जो है भगवान के साथ सनातन संबंध है। उस संबंध के उस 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 संबंध को जो बोलते हैं वो मेरा वास्तविक अहंकार है और वो होना चाहिए। अगर वास्तविक अहंकार नहीं होगा कि मैं भगवान का अंश हूँ तो मैं भगवान का सेवा करने के लिए लालायित नहीं रहूँगा ना, है ना? मुझे रुचि नहीं रहेगा कि अरे छोड़ो क्या करना है, मैं तो शरीर हूँ तो शरीर के जैसा काम करूँगा। असली मैं शरीर नहीं हूँ, शरीर तो टेम्पररी है। इसलिए वास्तविक अहंकार जीवात्मा के रूप में मेरा भगवान के साथ सनातन संबंध है, जिसको चैतन्य महाप्रभु ने बताया है जीवेर स्वरूप है कृष्णेर नित्यदास। ठीक है, क्लियर? ये क्वेश्चन बना देना, मिथ्या अहंकार क्या है इसका, बोलिए।
मतलब अगर एज ए सोल देखे, फिर चाहे वो अमेरिकन हो या कोई हो, तो सबका जो ईगो है, रियल ईगो, वो एक ही होना।
हाँ हाँ, रियल ईगो ये होना चाहिए, लेकिन अभी उसको नहीं पता है। जैसे हम सबको नहीं पता था रियल ईगो, अभी पता चल रहा है कि रियल ईगो क्या है, हम लोग सब भगवान के दास है। जिसको पूरी तरह से पता चल गया वो प्योर है, जिसको अभी टेम्पर थो, थोड़ा बहुत पता चल रहा है वो अभी अलग लेवल पर है। लेकिन ये ज्ञान तो हो गया कि हम सब भगवान के अंश है, अलग अलग लेवल पर हो सकता है, लेकिन जिसको ये पता चल गया है तो क्या करेगा, उस हिसाब से उस उस आ, आ, उस रिलेशन में, उस संबंध में वो काम करेगा। उस संबंध में काम करना जिसको बोलते हैं, उस संबंध में कर्म करना जिसको बोलते हैं, वो है krishna भक्ति। इसलिए krishna भक्ति के अलग अलग लेवल होते हैं। इसलिए कभी ऐसा नहीं सोचना कि मैं मंदिर में गया, वो भक्त ने मुझे ऐसा बोल दिया, वो तो भक्त है। भक्त है मतलब वो ये समझता है कि मैं भगवान का दास हूँ, लेकिन वो पूरी तरह से नहीं समझता, इसलिए वो अपराध कर सकता है। लेकिन ऐसा नहीं समझना कि वो अपराध कर रहा है तो सब भक्त ऐसे ही होंगे, ठीक है। इसलिए बहुत से लोग ऐसा सुनते हैं कि भगवद गीता में तो ऐसा लिखा है, लेकिन वहाँ वो प्रॉपर बिहेव नहीं कर रहा है, तो वो खुद मंदिर आना बंद कर देता है, है कि नहीं? ऐसा नहीं करना चाहिए। This is not knowledge. Knowledge वो है कि आपको समझना चाहिए कि भक्त अलग अलग लेवल का होता है, कनिष्ठ, मध्यम और उत्तम, ये तीन प्रकार के लेवल होते हैं। तो जो कनिष्ठ होता है वो इस तरह का भेद करता है कि तू लाइन में आ जा या तुमसे रूडली बात करेंगे। तो जो ऐसा बात करता है उनसे क्या करना चाहिए, उनको प्रणाम करके उनसे दूरी बनाए रखना है, उनसे दूरी बनाए रखना है, ठीक है, क्योंकि उनको अभी वो नॉलेज नहीं है, इसलिए वो अपराध कर रहे हैं, ठीक है। और कुछ ऐसा संशय होता है तो आप डिस्कस करना चाहिए, और हमें वो बात में को मन में नहीं रखना चाहिए। हमें ये समझना चाहिए कि भगवान अलग अलग जीव पर कृपा कर रहे हैं, लेकिन सब कृपा लेने के लिए सक्षम नहीं है, इसलिए हम भी वैसे ही है। आपको समझना चाहिए हम भी वैसे ही है। हम भी कहाँ हैं, कौन से लेवल पर है, नीचे है या ऊपर है?
नीचे है, हम भी नीचे है। हमें भी यही समझना चाहिए कि हम भी कनिष्ठ है और हम भी ऐसे गलती करते हैं। शायद हमारा कंप्लेन किसी और ने किया होगा, हमें नहीं पता। जनरली हम लोग ऐसा, हमारा कंप्लेन हम नहीं सुनना चाहते हैं। जो सुनना चाहते हैं उसका प्रगति होगा। इसीलिए इस मूवमेंट के अंदर चैतन्य महाप्रभु हमने हमें सिखाते हैं, जो बार बार हम बोलते हैं, तृणादपि सुनिचेना, तृणाद अपि सुनिचेना। तृण से भी, तृण यानी कि घास का जो तिनका होता है वो कैसे हमारे पैर के नीचे दब जाता है, कुछ नहीं बोलता है। फिर तरोरिवा सहिष्णुना, तरोर मतलब वृक्ष, वृक्ष कैसे पानी पानी को झेलता है बरसात में, गर्मी को झेलता है, है ना, धूप का प्रकाश, तो भी वो कुछ विरोध नहीं करता है। पेड़ को काट डालते लोग, फिर भी वो कुछ नहीं बोलता है। तो ऐसे गुण होने चाहिए जिसमें ये गुण है, कीर्तनीय सदा हरि, वही शुद्ध नाम जप कर सकता है। मुश्किल है, असंभव नहीं है। अगर असंभव होता तो चैतन्य महाप्रभु नहीं बोलते। तो भगवान चाहते हैं हमसे, क्या चाहते हैं? अच्छे गुण का, हमें अच्छे गुण आए। अगर हमें अच्छे गुण आएंगे तो ही हम भगवान का भक्ति कर सकते हैं। अगर हम खराब हैं तो हम भगवान को भक्ति नहीं कर सकते। जैसे जैसे राजा होता है, राजा के दरबार में आप नहीं जा सकते। आपको राजा के दरबार में जाने के लिए आपको पहले राजा को स्वीकार करना पड़ेगा, राजा का सेवा, राजा को स्वीकार करना पड़ेगा। वो राजा है, मुझे, मैं उसका सर्वेंट हूँ, उसका दास हूँ, ऐसा स्वीकार करना पड़ेगा। <clears throat> और स्वीकार नहीं, उसका सेवा भी करने के लिए तैयार होना पड़ेगा, तब आपको एंट्री होगा। होगा कि नहीं? तब आपको दरबार में एंट्री होगा। लेकिन उस दरबार में जो लोग रहते हैं वो क्या है, राजा के यहाँ फेस्टिवल होता है तो भी उसको मौका मिलता है सब कुछ भाग लेने का, है ना। राजा खुश होता है तो वो भी खुश हो जाते हैं। इसीलिए कभी भी भक्त बनने का ये फ़ायदा होता है कि भगवान का जो, भगवान तो हमेशा, भगवान क्या है, सुख के सागर है। इसलिए भगवान के दरबार में आप जाएंगे तो कभी दुखी नहीं होंगे। लेकिन हमें तैयार रहना चाहिए कि हमको भगवान के दरबार में इसलिए जाना है कि भगवान का सेवा करने के लिए जाना है। हम ऐसा नहीं करते अभी, हमारा आदत नहीं है सेवा करने का। हम, हम हमारा आदत खाली दूसरे से सेवा लेने का है अभी इस भौतिक जगत में। हमारा आदत है कि हम किस प्रकार से मेरा कुछ फ़ायदा हो जाए, मेरा कुछ भला हो जाए, कुछ ऐसा करूं कि मेरा कुछ भला हो जाए, हम ऐसा सोचते हैं अभी, है ना। ऐसा सोच वाले को भगवान के दरबार में एंट्री नहीं है।
बहुत आसान नहीं है भगवान के भगवान का भक्त बनना, भगवान के। इसीलिए भागवत में जितना भी उदाहरण है, रामायण में जितना भी उदाहरण है, आप देखो कैसे कैसे हनुमान जी ने कितना कष्ट किया होगा, लेकिन वो कभी कष्ट वाला चीज़ आता है आपको रामायण में सुनने को, हनुमान जी ने इतना कष्ट किया? नहीं, क्योंकि इतना सेवा करते हैं उनको कष्ट पता ही नहीं चलता है। पांडव सुना है आपने, पांडव लोग कष्ट करते हैं, लेकिन उन्होंने कभी कष्ट के बारे में किसी को बताया ही नहीं है। और हमें थोड़ा सा कष्ट हो जाता है तो हम मंदिर आना बंद कर देते हैं, है ना? होता है ना ऐसा कभी कभी, बहुत बार होता है, हमें कष्ट होता है, किसी ने बोल दिया है। अभी एक भक्त है, वो बोल रहे थे कि होता है कभी कभी ऐसा है ना कि उनको बोले लाइन में आओ तो उनको बुरा लग गया, ऐसे होता है लोग, तो सब तरह के लोग होते हैं। लेकिन अगर हमने वो सहा नहीं, हमने ऐसा सोच लिया कि जाओ ना कल से मैं मंदिर ही नहीं आता, ऐसे भी बहुत से लोग होते हैं, कल से हम नहीं आएंगे मंदिर, तो ऐसा करके हम अपना नुकसान कर रहे हैं। हम उस भक्त के लिए जा रहे हैं क्या? हम तो भगवान के लिए जा रहे हैं। और अच्छे लोग और भी अच्छे लोग हैं ना, तो एक आदमी को देख के हमने मंदिर के ऊपर ऐसा इंप्रेशन लगा दिया कि सब खराब है। बार बार मैं ऐसा बोलता हूँ कि कभी कोई स्कूल में कभी कभी कोई टीचर खराब होता है, इसका मतलब नहीं है कि स्कूल ही जाना बंद कर दो, ऐसे नहीं होना चाहिए कि मंदिर जाना बंद कर दो, है ना। और भी लोग हैं वो क्यों नहीं दिखाई दे रहे? क्योंकि हमारा गलती है, समझ रहे हो, हमारा गलती है, इसलिए हमको खाली बुरा ही चीज़ देखता है, बुरा ही चीज़ दिखाई देता है। मुझे उनके अंदर अच्छाई देखने का आदत नहीं है, तो हमें आदत निर्माण करने के लिए भगवान हमको प्रेरणा देते हैं। इसलिए भागवत पढ़ना चाहिए। भागवत क्यों नहीं पढ़ते लोग? भागवत इसलिए नहीं पढ़ते कि भागवत के अंदर अच्छे लोगों के बारे में बताया गया है, और हम सोचते हैं ये तो यहाँ लिखा है, लेकिन बाहर के हम जिस भौतिक जगत में रहते हैं वहाँ के लोग तो बहुत ख़राब है, तो हम ये पढ़ के क्या करने वाले हैं। लेकिन हम ये पढ़ के ये करने वाले हैं कि ये पढ़ के ऐसे गुण निर्माण होए, हमको लालच हो कि ऐसा शुद्ध भक्त बना जाए, ऐसा लालच हो। लेकिन हम तो नहीं नहीं हम बाहर के लोग खराब है, हम अपने बच्चों को भी शुद्ध नहीं बनाएंगे, उसको बदमाशी रहने देंगे, let them, वो मेरा बच्चा भी ऐसे ही पढ़ के बदमाश बने, वो भी दूसरे को लूटे, ऐसा मन में आ रहा है। इसका मतलब क्या है कि हम दूसरों को देख के हम अपना निर्णय ले रहे हैं। दूसरे सब भौतिक प्रगति कर रहे हैं, हम सोचते हैं कि भौतिक प्रगति खूब करें। अब ये <clears throat> भौतिक प्रगति करने का ड्रॉबैक ये है कि जितना आप भौतिक प्रगति करेंगे तो भगवान से उतना दूर जाएंगे।
भगवान से दूर जाएंगे तो आप भगवान को कहाँ से समझेंगे? फिर आपको फेरी टेल लगेगा, भागवत का कथा खाली ऐसे लगेगा कि कोई दंत कथा है, और आप धीरे धीरे बोलने लगोगे, जैसे कि सब भारत लोग बोलते हैं, भारतीय लोग बोलते हैं कि ये रामायण माइथोलॉजी है, भागवत में माइथोलॉजी है, हनुमान जी ऐसा कभी कोई छलांग उलांग नहीं लगाया था, ऐसा मानते लोग फिर इस तरह से, क्योंकि भौतिकतावाद अंदर घुसा हुआ है हम में, खराब गुण, भौतिकता मतलब खराब गुण <laughs> भौतिकता मतलब खराब गुण। और हम चाहते हैं हमारे बच्चे भी भौतिक बने, बोलते हैं भौतिक बने उसके बाद प्रचार करेंगे। हमने किसी को नहीं देखा है कि भौतिक बनने के बाद कोई प्रचार करता हो, वो भौतिकता का ही प्रचार करेगा। ठीक है, तो इसलिए हमें बहुत ज़रूरी है कि भगवान हमसे क्या चाहते हैं वो समझना, और वैसा गुण हमें हमें कल्टीवेट करना। जब वैष्णव अपराध और ये सब का चर्चा होता है तो लोग सोचते हैं ये सब कैसे संभव है। हम सुन रहे थे एक बार ये लेक्चर, अभी परम पूज्य भक्ति आश्रय वैष्णव महाराज आए थे तो वो बता रहे थे कि कि भक्त में क्या गुण होना चाहिए। तो ऐसा लग रहा था कि महाराज बोल रहे हैं और लोग बहुत निराश हो गए कि सच में कि ऐसा तो संभव ही नहीं है, not possible है। बहुत लोग ऐसे मानते हैं, बोलते भी है कि कैसे होगा गृहस्थ में रह के हम कैसे, उनको उदाहरण दिया गया था, मैं एक कक्षा में सुन रहा था, गृहस्थ रहेंगे तो भक्ति विनोद ठाकुर ने भी करके दिखाया है, वो भी गृहस्थ है, prabhupad जी भी गृहस्थ है पहले थे, है ना, ब्रह्मा जी गृहस्थ है, कितने सारे शिव जी है गृहस्थ है <laughs> तो सबने करके दिखाया है, तो हम क्यों नहीं कर सकते? हम नहीं कर सकते। हमने ठान लिया है कि हम नहीं करना है, हमने ठान लिया है कि हम सुधरेंगे नहीं तो नहीं सुधरेंगे। इसलिए भगवान ने ये तेरह अध्याय बोला है, चौदह अध्याय बोला है, फिर सोलह अध्याय बताया है। सोलह अध्याय दैवी और आसुरी गुण बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, पढ़ेंगे कभी फिर चर्चा करेंगे। ठीक है, कोई क्वेश्चन?